सब्सक्राइब करें हमारा यूटीब चैनल और बेल आइकोन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स प्राफ्ट करने के लिए साथ ही हमारी सभी सब्जेक्ट्स की वीडियो प्राफ्ट करने के लिए क्लिक करें D&K Academy और जाएं प्ले लिस्ट आप्शन पर जहां आपको मिलेंगे पॉलिकी, जिग्रोफी, विज्ञान, हिंदी, MPGK, रीजन और अन्य सभी सब्जेक्ट के वीडियो इस वीडियो इस इंस्पॉंसर्ड बाइ मॉक्टाइम डॉट कॉम साथियो नमस्कार, बहुत अस्वागत है आपका D&K Academy के वीडियो में मैं हूँ भगवत दांगी, फाउंडर D&K Academy आप देख रहे हैं डेली करन फेर्शो और आज है 29 जुलाई 2017 वीडियो सुरू करें, उससे पहले मैं आपको बता दिना चाहता हूँ कि पिछले चार दिनों से जो वीडियो नहीं आ रहे थे, उसका एक कारण था जिसको हमने शॉट आउट कर लिया है और संभवता बहुत जल्द एक दो दिन में पुरानी वीडियो भी आपको चारो वीडियो मिल जाएंगे और ताकि आपकी जो लगातार बीच में अपडेट चूट गई है वो आपको मिल जाएं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो बिना किसी देरी के सबसे पहले बात करेंगे अगर जन्म की बात करें तो 15 अक्टूबर को इनका जन्म हुआ था 15 अक्टूबर 1931 को कलाम साहब का जन्म हुआ था और कलाम साहब जो रहें 2002 से लेकर 2007 तक के ये भारत के रास्टर पती रहे थे वैसे तो वे ग्यानिक थे लेकिन रास्टर पती रहे थे और सबसे ची बात ये कि निर्वरोधी चुने गया थे इनकी जो पुक्स हैं वो किताबे हैं बहुत इंपोर्टेंट हैं परिछाओं में भी पूछी जाती हैं और आपको भी पढ़नी चाहिए एक किताब है इनकी बॉक्स हैं जो कि इमपोटेंट है इसके लावे इनके सम्मान में जो वीलर दीप है जो कि इस्तित है भुहनि शवर के पास में समधर के अंदर बंगाल की खाली में स्सित है चलिह अगले पृस्त की हम बात कर लेते हैं तो किस दक्षन अमेरिकी देश ने विशुविंग और I.M.F. से पूर्ण स्वतंतरता घोशित किया है यानि कि अब उनसे अलग हो गया है पूर्ण स्वतंतरता जिसने घोशित किया है और वो देश है बोलीविया यदि बोलीविय के हम बात करें तो बोलीविया के जो रास्टपती है ये वो मौरा लेस उन्होंने ये घोशना की है और बोले वे कि जो राजधानी जहां पर जैसे कि आप यह देकबा रहे हैं बोले कि जो राजधानी है वो लापेज है और यहां के जो प्रitute है जिसे मैंने बताया यह वो मोरा लेस है वहीं अगले उनकी हम बात करें जिसे ब्राजील एक और देसे तो ब्राजील बहुत बढ़ा देस है यहाँ पर ब्राजील की जो राजधानी है वो ब्राजीलिया है यह पूरा के पूरा जो है ब्राजील है यह वाला जो पूरा है यह यह ब्राजील है तो ब्राजील यह जो है ब्राजील की राजधानी है यहाँ पर आप देखेंगे यह सारे यह ब्राजील के ही छेतर है तो ब्राजील यह है ब्राजील की राजधानी अगर ब्राजील के प्रेसिडेंट की बात करें तो माइकल तैमी जो है यहां के प्रसिडेंट है और वहीं चिली की बात करें तो चिली भी एक दक्षनामेरी की ही देश है चिली आप देख सकते हैं यह जो छितर है यह चिली है यह वाला जो चिली है और यह जो है इसकी राजधानी सैंटियागोस की राजधानी है वहीं एकवाडोर की बात कर कि जो रेखा है जिसे एक्वेटर कहा जाता है वो सबसे पहले एकवडोर से ही होकर गुजरती है अगले प्रस्न की हम बात कर लेते हैं किस देश के 22 वर्सी 13 एडम पीटी ने 25 जुलाई 2017 को वर्ल्ड एक्वाटिक्स चेंपियंशिप की 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक इस परधा के जो हैं नागरिक हैं या ब्रिटेन के रहने वाले हैं तो यह इंपोर्टेंट है माइकल फ्लेप्स एक और बड़ा नाम है तेरा की में लेकिन यह इन्होंने अपना खुद का विस्व रिकॉर्ड तोड़ा है तो यह थिहास इनकी द्वारा रचा गया है यदि हम ब्रिट अगले प्रिसन की बात कर लेते हैं तो 27 जुलाई 2017 को बिहार के नए मुक्यमंत्र के रूपने किन्होंने सपतले ती एक पॉलिटिकल ड्रामा जो है बिहार के अंदर चल रहा है तो फिर से जो है जो समता पार्टी के निदिसकुमार जी है उन्होंने सरकार बनाई है और ये बीजी पी के साथ गडवन्दन करके ये सरकार बनाई है यहाँ फोटो में दे सकते हैं यहाँ पर आपको नितीश कुमार जी दिख रहा है और ये हैं मोदी जी शुशील मोदी जी जो अब उपमुक्यमंत्री बने है वहां महा गडवन्दन लालु जी के जो पार्टी थी औ उनसे इस पस्टिकरन कहा तो इस पस्टिकरन नहीं दिया गया तो उसके बाद ये गडवन्दन तूट गया और नितीश कुमार जी ने बीजेपी के साथ गडवन्दन करके फिर से पार्टी फिर से सरकार बनाई है और यहाँ पर जो उपमुक्यमंत्री अब बनाएगा है व तो संतोस उपाधियाईजी को नेपाल के मुकि नियाधिस के रूप में नियुक्त किया गया है अगरे प्रस्न की बात करें विलगेट्स को पीछे छोड़ते हुए हाली में कौन सा वेक्ति विसका सबसे अमीर वेक्ति बन गया है सरवाधिक समय तक लगो तेस साल तक जो है विलगेट्स सबसे धनी वेक्ति रहे हैं और अब उनको पीछे छोड़ते हुए जो सबसे धनी वेक्ति बन गया है वो जेफ वेजोस बन गया है जेफ वेजोस की बात करें तो ये अमजोन के फाउंडर है अमजोन जो आप ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइड है उसके ये फ की बात करें तो ये एक ऐसी कंपनी है जो चांद पर बस्ती बनाने का काम कर रही है निशांद पर रहने का एक सपना दिखाया इस बने स्पेस क्राफ्ट करके एक कंपनी है उसके ये प्रमुक है एलन मस्क सहाब अगले प्रसन की बात कर लेते तो हाल ही में सुप्रिम चाहरती दंड सहिंता आईपी सी की धारा 498 ये इंपॉर्टन धारा जाना दिएगा 498 है बहुत ही इंपॉर्टन धारा इसके गलत इस्तमाल पर किस अपराज के लिए सीधे सिकायत पर गरफतारी पर रोक लगा दी गई है अभी तक होता है ये था कि यदि कोई महिला किया जाएगा सुप्रिम कोट ने हाल ही में ये आदिस दिया है और ये काफी अच्छा आदिस है क्योंकि कई बार ऐसे कैसे हुए है कि घर के अंदर लडाई किसी और विसे पर होती है या गर परिवार में प्रावलम कुछ और होती है तो उसे दहिस प्रडाना का नाम देकर चीजें दूसरे तरीके से की जाती है तो उसी चीज को देखती हुए है जो सुप्रीम कोट ने इसके उपर रुक लगा दिये कि सीधे गराफ़तार नहीं किया जाएगा अगले प्रस्ण की बात करने थे हाल ही में किस युनिवर्सिटी के एक सोध में खुलासा हुआ है कि बिछले 65 वर्सव में मानव ने 8.3 अरब मैट्रिक टन प्लास्टिक का उत्पादन किया है और यह हाल कि 65 सालों के अंदर मानव ने ऐसा किया है और यह जो सोध हुआ था जौर्जी युनिवर्सिटी में हुआ था जौर्जी युनिवर्सिटी जो है यूएसे यानि कि सहित्राज अमेरिका की युनिवर्सिटी है तो इसके दोरा यह सोध किया गया था और इसमें कहा गया है कि मानव ने इतना सारा प्लास्टिक जो है दुनिया में लेकर आ गया जाना जाएगा तो यह अबिसे टूर सबस्कार ने भारती मुल्किं विदेशी नागरिकों से विवाहा उपरांत सामने आने वाली कटनायों का पता लगाने के लिए विशेशघ समिति के गठित की और इसका काम किसको सोपा गया है ये इसके अध्यक्ष कौन है तो इसके जो अध्यक्ष है एन आर आई आयोग पंजाब के पूर्व अध्यक्ष न्यायमूरति अरविंद कुमार गोयल तो ये जो है इसके अध्यक्ष बनाए गए है जो देखेगा कि भारती मूल के विदेशी नागरिक होते हैं वह विवाह के बाद आउनकों किसी परकार की प्राप्रम अध्यक'थ Radio का बिवाह हमतलब यहां से जब विवाह करके ले जाते हैं तब उसकी बात कर रहा है उनकी शादी वहाँ किसी और से होती है वो हमारे लिए ज़्यादा परिसानी वाला वेसे नहीं है पाकिस्तान के प्रधान मंत्री जो नवाज सरीफ ने अपने पद से त्याग पत्र दे दिया है और प्रिदहन मंत्री जो नवाश सरीट सेवन पर आरोप क्या लगाए गए तो दिया दिएगा इन्होंने हाल ही में जो सुप्रीम कोट है उसने इनको आयोग के करार दिया था और उसके बाद इन्होंने अपना स्तीफा दिया है इन पर पनामा केस यानि पनामा गेट जो हुआ था जिसमें पनामा में जो टेक सेवन कहा जाता पनामा को वहां की कुछ वहां कमपनी के जिसमें भारत के भी बहुत सारे लोगों का नाम आया था हूँ उसमें इनकी जगा पर जो वहां के प्रदानम्तरी बनेंगे इनी के भाई सहवाज शरीफ जो है अब वहां के प्रदानात्री बनाए गए है केंद सरकार ने सामुद्रिक गति विद्यों में सम्बंदित सभी जानकारी मचवारों और अन्य सम्बंदित लोगों तक पहुचाने के लिए एकी कृत सूचना प्रसार बनाली एप का सुवारं किया कि एप बनाई गई है सीधा सीधा आपसे पूचा काया उस एप का नाम किया दियान जीगा उस एप का जो नाम है वो है सागर वानी सागर वानी नाम से एप बनाई गई है जो मचवारे हैं उनको सम्बंदित जानकारी इसके द्वारा प्रदान की जाएगी अगले प्रसन की बात कर लेते हैं तो वह महासागर जहां वेग्यानिकों ने शार्क मशली की नई प्रजादी की खोच का दावा किया है यहां शार्क मशली की नई प्रजादी खोच की गई है और वो प्रसांत महासागर मैसा किया गया विश्व का सबसे बड़ा महासागर है प्रसांत महासागर और इसलिए यह important है इसकी जो plate से जिससे आप यहाँ देख पा रहा है उसके plate से बहुत सारे जौला मुखी है प्रस्थ जौला मुखी है जिसके करण इसको ring of fire के नाम से भी इस plate को या इसके किनारो को ring of fire के नाम से जाना जाता है अगले प्रस्थ की बात कर लेते हैं तो अगला प्रस्थ अंतराश्थी मुद्रा कोस के वर्स 2017-18 में भारत की अनुमानित GDP विकास दर क्या होगी अगर अंतराश्थी मुद्रा को उसकी बात करें तो 1945 में इसकी स्थापना की गई थी और क्रिष्टियान अलिगाड जो है इसकी प्रमुक है अगले प्रस्थ की बात कर लेते हैं 27 जुलाई 2017 को Codex Elementary Commission Codex Elementary Commission ने किन मसालों के सार्भोमिक मानकों को अपनाया है तो ध्यान जीगा पहले तो यह समझ लें कि जो Codex Elementary Commission क्या है यह विश्व इस्तर पर एक जो मसाले होते हैं उनके जो मानक यह नहीं उनके स्टेंडर्ड को टे करने वाले उनको रूल को टे करने वाला एक Commission है एक आयोग है जो टे करता है कि भाई विश्व इस्तर पर क्या मानक होंगे जैसे हम देखें एक किलो का माप जो पूरे विश्व में एक जिसा होता है यह एक मीटर का माप और जगा एक बराबर होता है तो यह स्टेंडर होता है उसी तरह से जो है मसालों का स्टेंडर होता है इसमें सामिल किया गया है जीरा, आजवाइन और मिर्च को इसमें सामिल किया गया है अगले प्रस्न की बात करते हैं वाग, गणना, 2017 के नुसार देश में सरवाधिक बाग संक्या कहां की तो देश के अंदर बाग संक्या सरवाधिक जो है करनाटक की करनाटक में लगबख 400 बाग हैं पहले मद्यप्रदेश में हुआ करती थी संक्या और मद्यपरदेश को टाइगरल स्टेट कहा जाता था लेकिन अब मद्यपरदेश में ये नहीं है दूसरे नमबर पर हम बात करें तो 263 बागों के सांथ जो है उत्तराखंड दूसरे नमबर पर इसमें आ गया है तो ये बागों के बारे में है और इंपॉर्टेंट है भाग भारत के जो राश्टी पसू है बाग और विलुप तो होता जा रहा है इसलिए इसका जो है सनरक्षन आवश्चा के तो आज का ये हमारा वीडियो होता है यहीं समाप्त वीडियो दिया आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें साथ में शेयर करना ना भूलें और कमेंट जरू करके हमें बताना शेयर करें कमेंट करें ताकि आपकी जो बाते हैं वो हम तक पहुंच सके और पिछले जो वीडियो हैं वो हम बना रहे हैं और बहुत ज़द हम अप्लोड कर देंगे आज की बात करें यहीं समापत आप देख रहे थे डिन के अकडमी जो है नमबरवन जी के चनल बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत